हेलो दीपक किड़ेकर धीस साई मैं आपको आज स्वा सम्मोहन कैसे करना उसके बारे में जानकारी देने वाला हूँ अजह सेल्फ- hepnotism स्वयम सम्मोहन। कुदने कुद के ऊपर सम्मोहन करना या सम्मोहन होना वो कैसे है उसके बारे में जानकरी देता हूँ जब खूदने खुद को करने का है सम्मोहन तो होता क्या है कि हमारा ज़ो बाहिय मन है conscious mind या जागुरुत मन वो जागुरुत मन जागुरुत रहता है और वो अजागुरुत मन को सूचना देता है मतलब बाईय मन जो है वो अंतर मन को सूचना देंगा या conscious mind जो है वो subconscious mind को सूचना देंगा मतलब मैंने ही मेरे subconscious mind को सूचना देना है उसमें व्यक्ति पूरा कॉंश्यस रहता है पूरा जागूर्ध रहता है और वह खुद के कॉंश्यस मैंड से बाईय मन से खुदके अंतर मन को सूचनाय देते रहता है ना तो आपको इस में अपहले में आपको ये बताका हूं कि दो बार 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 एक relax ऐसा शब्द बार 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 में बोलूंगा या अपनी खुद ने बौलना है खुद को तो रिलेक्स इसका मतलब शिथिल करना धीला करना तब पूरा बदन धीलना करके बैठने का है और जब आप बैठेंगे तब दिवाल के पास में कुर्सी के उपर बैठने का है ताकि सीर ऐसा पीछे टिक सके असलिक पीछे टिकना चाहिए मतलब सीर को support हो जाएगा यह आप आराम कुरसी में बैट सकते है इजी चेर में बैट सकते हैं सोनेका नहीं है गदी पर लेटने का नहीं है क्योंकि समझों लेटके करेंगे तो आप उसमें सो जाएंगे तो बैटके करने का है और मैं बार-बार-बार-बार-बार खुद को रिलाक्स ऐसा बोलने का है रिलाक्स तो रिलाक्स मतलब बोड़ी बदन शिथिल करना फिर बार-बार-बार-बार-बार बॉलने का है स्लीप फिर बार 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 डीप ऐसा बोलने का है इस मतलब घेरा तो deep इसका मतलब आप अंधेरी गूफा में अंदर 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 जा रहे हो आखों के सामने अंधेरा अंधेरा आ रहा है और आप गहरी गूफा में अंदर जा रहे हैं इसी कलपना करने का है तो जब ऐसी कलपना करते जाएंगे आप गद्धी पर लेटे है और नीन ले रहे ऐसी कलपना करेंगे, पुरा बदन रिलाक्स करेंगे, तो धिरे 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 आप खुदी सम्मोह नावस्ता में चले जाएंगे, शवासन जो है, वो शवासन सम्मोह नावस्ता का, मतलब सम्मोह नावस्ता की पहली स्टेप है, पहली dead body, तो एक तो पूरा dead body जैसा आप relax हो जाएंगे, पूरा relax, completely पूरा बदन relax, और फिर पूरा relax बदन करके कुरसी पर बैटे हुए है, और आप अंगुठे किसे लेके, एक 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 बदन की हिस्से को relax, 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 relax करते जा रहे है, ऐसा अंगुठे relax, फिर पेरों के पंजे relax, फिर घुटने relax, फिर दोनों पेर relax, फिर पेट, कमर, पीट, सीना relax, कंदे relax, दोनों हाथ relax, गर्दन relax, जबड़ा, गाल, आखों की पलके, आखे, माथा, सिर, ऐसा पूरा relax, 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 पूरा बदन relax करने का है, गद्धी पर लेटे हो ऐसी कलपना करने की है, और आखों के सामने अंदेरा आ रहा है, और आप गहरी-गहरी गूफा में अंदर-अंदर जा रहे है, ऐसी कलपना करना है, और ऐसा करते-करते-करते-करते आप संभुवन अवस्ता में चले करने की है, सूचना को मेंसे देने की है, जो भी आपको चाहिए, कि मुझे ये मेरे जिन्दगी में नहीं हो रहा है, या समझो मुझे आत्मविश्वास नहीं है, तो सूचना अपने देने की है, कि मेरा आत्मविश्वास दिन बढ़ता जा रहा है, और कोई भी समस्या का सा ना मैं पुरे आत्मविश्वास के साथ में कर रहा हूं। ऐसी सूचना अपने आपको देने की है। यह सूचना लेके सिर्फ होंगा नहीं। तो भी क्या करना है जब हम ऐसे शब्द अपने आप से बोलते हैं। मतलब conscious mind, subconscious mind को बोलेंगा। उस समय में मेरा आत्मविश्वास करना हैं। और आपने को कालपना क्या में अपका। आत्मविश्वास सामें। दिन बढ़ेता जा रहा है। और को कोई भी समस्या का सामना मैं आत्मविश्वास के सांट में कर रहा है। मैं लोगों से आत्म विश्वास के साथ में बात्चित कर रहा हूं, लोगों से मिल रहा हूं, फिर आत्म विश्वास बढ़ा हुआ है, ऐसी बार-बार-बार सुचना देने का है, और बार-बार आप सुचना जब देंगे, जो जिली मैं ऐसा बोलता हूं कि एक सुचना तीन तो एसे आप 10-10 से कंगे तीन बार ऐसा तो सूचना चुना सब में डिरेक्ट लिचे जाएंगे अब समझे एक आत्मविश्वास का मैंने बताया तो ऐसे कोई भी चीज का हो सकता है जो भी चीज आपको चाहिए उसकी सूचना आपने देना तो वह सूचना देने का है जब आप रिलाक्स हो जाएंगे तब तब रिलाक्स होने के पहले आप गहीरी संब्मोना उस्ता में जा हाथ पहर के विल्टत से और पहरों के पंज्ए क्षब स्क्यध्यश्क के पह दन पे Easy व छेव्यूस प्ल्दूट ऌर क्या कि पैर अबी एक से गिंदिवर करूंगा और जैसे जिदू बहुत जाएंगी वैसीव ऐसी सुचन अपने आपको देने का है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और दस, ऐसा धीरे धीरे बोलने का है, इससे भी धीरे मैंने जब वीजो बोला उससे भी धीरे बोलने का है, जिससे की वेक्ती खुद आप सम्मोहना उस्ता में और चले जाएंगे, और फिर आत्मविश्वाद बढ़ाने की सूचना देना, या स्टेज देरिंग की सूचना देना, या पढ़ाई की सूचना, जो भी सूचना अपने आपको देने का है, वो सूचना देने का है, तीन बार सूचना देके एक बार गिनना, ऐसा तीन बार करने का है, दर दर सेक तो यह आप कर सकते हैं जागुरत 3-2-1 या और गहरी सम्मोन वस्ता में जाना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि अभी मैं दो मिनिट ऐसे बैठ रहा हूं और दो मिनिट मैं पूरा कलपना चित्र मेरे सामने लाँगा विजुलाइजेशन कि मुझे कहा कहा प्राब्लेम आते हैं तो वो प्राब्लेम जो है वो मैं आसानी से हल कर रहा हूं जो भी समस्या हैं वो समस्या हैं आसानी से हल कर रहा हूं ऐसी कलपना करना है अपने आपको यह प्राप्राब्लेम आपको कुछ भी प्राप्लेम हो आपको वह प्राप्लेम संवन से से अपको से निकल सकता है। अल 나오나 और Another आटीम जिससे कि आपको जो भी समस्यान ऑंगिεν समस्या कुझसी एक तो बोलने में हक लाना बिस्थर में पेशयाप करना ये बच्चों की समस्या है पढ़ाय में ख्याल नहीं पुल जाना, प्र जादा मस्ती करना, स्कूल में जनने का डर है, फिर नीन नहीं आने का है, भूग कम लगती है, भूग जादा लगती है, दोनों भी इसमें काम में आता है। डर है, बाहर निकलने का डर, रास्ता पार करने का डर, उचे पर हाइट पर जाने का डर, कोई प्रानी का डर, मतलब चिपकिली का डर, या बिल्ली का डर, कोई भी ऐसा डर आपको लगता है, तो वो डर है, मतलब दुरुभीती, फोबिया, तो ऐसे फोबिया अलग-अलग है, anxiety है निराशा है depression है तो ऐसे अलग-अलग जो डर है वो निकल जाते है hysteria की बिमारी है या कोई भी गुसा आना short temperedness फिर stage daring नहीं होना आत्मविश्वास फिर बार-बार हाथ दोने की जो बिमारी है OCD तो वो भी ठीक हो सकती है है ऐसे अलग-अलग काफी सारी बिमारिया इसमें अच्छे हो जाती है कोई किसी को मतलब ऐसा काम में मन लगता नहीं concentration नहीं होता या उदासिंता लगती है दिन कैसा जाएंगा मालूम नहीं इसा कभी-कभी होता है या अलसी पना आ जाता है मतलब इसे काफी सारी बाते जो इतनी जिन्दगी में उसमें स्वसम्मोन हम करते हैं तो उसमें बहुत जादा फैदा होता है और अपना जिवन अधिकतम आनंदी खुशाल हो सकता है इसके बारे मैं धिक जानकारी के लिए की सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप उसको लैक भी करो शेर करो लोगों के साथ में फेस्बूक को फेस्पोक पेजिक को रहात इपने हमारे वेब्सेट को करो तो देंक्यू रेंच